कलियुगिन एकमेव एक पूर्णावतार सन्त ज्ञानेश्वर स्वामी सदानन्द जी परमहंस के शिष्य महात्मा कमल जी के द्वारा भगवत अवतरण के अवसर पर सदानन्द Tattvagyan परिषद् के तरफ से विश्व के संपूर्ण मानव बंधुओं को सत संदेश।
प्रेम से बोलिए श्री सदगुरुदेव जी महाराज की जय, परम पिताजी परमेश्वर की जय। प्रेम से बोलिए आनंद कंद Prabhu SADANANAD JI मनमोहन भगवान की जय। भगवान की असीम कृपा जब इस धरती के ऊपर, धरती वासियों के ऊपर होता है, तब धर्म धर्मात्मा धरती रक्षार्थ आप हम मनुष्यों के बीच में भगवान का अवतार होता है। भगवान जब भी इस भूमंडल पर, धरती पर अवतार लेकर के आते हैं तो अपने सहायक शक्तियों के माध्यम से और स्वयं तीन प्रमुख कार्यों को करते कराते हैं। सज्जन संरक्षण, धर्म संस्थापन और दुष्ट दमन। ये तीन प्रमुख कार्य प्रयोजन सिद्ध करने के लिए भगवान युग के अंतिम चरण, जो संगम युग होता है, युग परिवर्तन की जो बेला होती है, उस युग परिवर्तन के समय में धर्म धर्मात्मा धरती के रक्षार्थ भगवान का हर युग में अवतार हुआ है और इस वर्तमान में भी युग परिवर्तन के लिए भगवान का अवतार हुआ था। वर्तमान में भगवत अवतार का जो परिचय पहचान है, भगवत अवतार को हम उनकी लीलाओं के माध्यम से, उनके शरीर को देख करके या उनके लीलाओं को देख करके, उनके कर्म को देख करके हम नहीं पहचान पाएंगे। तो भगवान का अवतार धरती पर जब होता है, परम रहस्यमय गोपनीय विधान के अंतर्गत होता है। तो इसीलिए भगवान के अवतार का जो परिचय पहचान का जो विधान बना, उसको Tattvagyan कहते हैं। और उस समय वर्तमान में भगवान जब धरती पर रहते हैं तो अधिकाधिक लोगों को, हजारों लाखों लोगों को उनका Tattvagyan का, उनके सेवा भक्ति का लाभ नहीं मिलता है। हर युग में आप देख सकते हैं भगवत अवतार के साथ गिने चुने कम ही लोग समर्पित शरणागत होकर के उनके सेवा सहयोग में रहे हैं। यानी भगवत अवतार Tattvagyan का जो लाभ है वो बहुत ही कम समर्पित शरणागत प्रबल संस्कारी जीवात्मा को ही मिल पाता है।
शेष सभी लोगों को भगवत अवतार का लाभ, Tattvagyan का लाभ नहीं मिल पाता है। ऐसे ही भगवदीय विधान है। वर्तमान का जो समय चल रहा है वो युग परिवर्तन का समय चल रहा है, क्योंकि भगवत अवतार बेला में ही युग परिवर्तन होता है। जिस तरह किसी भी देश में दूषित शासन सत्ता को बदलने के लिए जनता नाना तरह के विरोध, संघर्ष, कठिनाइयों को झेलकर क्रांतिकारी रूप में खून की नदियाओं को भी बहा करके उस दूषित शासन सत्ता का सत्ता को परिवर्तन करके एक स्वच्छ स्वच्छ शासन सत्ता स्थापित करके देश का विकास एक अमन चैन वाला समाज का स्थापित करने के लिए जनता यत्नशील होती है। ठीक उसी ही प्रकार वर्तमान का जो दूषित भौतिक स्वार्थ प्रधान असत्य धर्म अन्याय अनीति धर्म निरपेक्ष प्रधान जो शासन सत्ता विश्वव्यापी रूप में है, तो इससे बोझिल होकर के धरती त्राहिमाम धरती ने जब किया, तब भगवान अवतार लेकर के प्रकृति को माध्यम बना करके वर्तमान की जो शासन सत्ता है, दूषित जो व्यवस्थाएं हैं, असत्य धर्म अन्याय अनीति से युक्त झूठ चोरी बेईमानी भ्रष्टाचार पाप कुकर्म आडंबर ढोंग Pakhand से युक्त जो व्यवस्थाएं हैं, उसको आमूलचूल परिवर्तन करके प्रकृति और परमात्मा सत्य धर्म न्याय नीति को स्थापित करके दोष रहित सत्य प्रधान अमरता मुक्ति से युक्त खुशहाल सुख समृद्धि से युक्त जीवन विधान को स्थापित करके सत्पुरुषों का राज्य लाना चाहते हैं। इसीलिए ही आज जो वर्तमान में जो दिखाई दे रहा है, अतीन्द्रिय क्षमता वाले भविष्यवक्ताओं की भी भविष्य वाणियाँ भी ऐसा ही है, और प्राकृतिक संकेत को भी देख करके विश्वव्यापी रूप में महामारी, कहीं साइक्लोन, चक्रवात, तूफान, तो कहीं भूकंप के झटके और विश्व युद्ध होने की संभावना, अर्थात मौत का तांडव जो प्रकृति दिखाई दे रही है, ये युग परिवर्तन का संकेत और लक्षण दिखाई दे रहा है। अब असत्य, अधर्म, अन्याय, अनीति, झूठ, चोरी, बेईमानी, पाप, कुकर्म, अपराध, इन आडंबरी पाखंडी गुरुओं का आडंबर ढोंग Pakhand बेईमान भ्रष्टाचार, लोगों का बेईमानी भ्रष्टाचार अब समूल समाप्त होने का समय निकट ही आ चुका है। वर्तमान की जो भी दूषित व्यवस्थाएं हैं यह समाप्त होकर के सत्य धर्म न्याय नीति, सत्पुरुषों का राज्य आना अब सुनिश्चित हो चुका है। इसको कोई टालने वाला नहीं है, क्योंकि भगवान इसी लक्ष्य कार्य प्रयोजन सिद्ध करने के लिए इस भूमंडल पर Kalki Avatar तत्व ज्ञानदाता के रूप में आए थे। उनका यह लक्ष्यानुभूत कार्य है। देखिए, हम लोग कोई भविष्य वक्ता नहीं है, भविष्यवाणी नहीं करते हैं, मगर धर्म धर्मात्मा धरती रक्षार्थ भगवान आए थे। अब सत्य धर्म न्याय नीति स्थापित होकर के सत्पुरुषों का राज्य सुनिश्चित है। इसलिए आप सभी मानव बंधुओं से हम छोटे-छोटे भक्त सेवक सदानन्द Tattvagyan परिषद् से साग्रह निवेदन करते हैं और आपको आह्वान करते हैं और सचेत भी करते हैं। अब असत्य, अधर्म, अन्याय, अनीति को छोड़ दीजिए। झूठ, चोरी, बेईमानी, पाप, कुकर्म, अपराध को छोड़ दीजिए। धर्म के नाम पर आडंबर, ढोंग, Pakhand, जनता का धन धर्म दोनों का दोहन शोषण करना छोड़ दीजिए। आप भ्रष्टाचार करना छोड़ दीजिए। आप शिष्य समाज भी झूठी गुरु भक्ति भी करना छोड़ दीजिए। जो गुरुओं में चिपक करके अपने मानव जीवन की मंजिल मोक्ष से जो आप वंचित हो रहे हैं, झूठी गुरु भक्ति भी करना आप छोड़ दीजिए। और सत्य धर्म न्याय नीति को अपनाकर वर्तमान में अवतरित उस परमात्मा परमेश्वर भगवान को जानकर, समझकर, पहचान कर उनके Tattvagyan रूप भगवत ज्ञान रूप सत्य ज्ञान विधान को अपनाकर अपने को ईमान और सच्चाई, संयम, निष्काम सेवा में आप अपने जीवन को जोड़ दीजिए। यदि आप आने वाला सतयुग को देखना चाहते हैं, अपना कल्याण लोक परलोक दोनों में आप यदि करना चाहते हैं, आप सभी मानव बंधुओं से हम छोटे-छोटे भक्त सेवक पुनः पुनः निवेदन हम लोग करते हैं, आग्रह करते हैं, भैया अब जो है झूठ चोरी बेईमानी पाप कुकर्म अपराध Pakhand को छोड़कर भगवत भक्ति सेवा को अपना लीजिए, सत्य धर्म न्याय नीति को अपना लीजिए, तभी आने वाले युग का सत्ययुग को भी आप देख पाएंगे और इस लोक और परलोक में भी आपका कल्याण होना संभव होगा। अन्यथा फिर अंत में पछतावा ही हाथ लगेगा यदि हम झूठ चोरी बेईमानी असत्य धर्म को छोड़कर ईमान सच्चाई संयम सेवा भक्ति सेवा को न अपना ले तो। शेष सब भगवत कृपा। प्रेम से बोलिए श्री सदगुरुदेव जी महाराज की, परमपिता परमेश्वर की जय। आनंद कंद Prabhu SADANANAD JI मनमोहन भगवान की, भगवान विष्णु जी महाराज की, भगवान श्री रामचंद्र जी महाराज की, भगवान श्री कृष्णचंद्र जी महाराज की जय।